स्टीडन्स लुखुली वियु मेट लाइचए लुखा일 Forbes box. आज अपना एक ऊश्वार टापिक स्टार्ट करने चाहरे हैं। विखले की कॉशल करेंकिंगे वॉखं़ ब्॥्रियों सनुखवर। हुखुशल कों में प्लूमें आपको कहा रहे हैं। यहां पर हमें कुछ भी नहीं कहा हुआ कि हमें alphabets भी डालने हैं तो हमें alphabets डालने की ज़रूरती हैं question number one पर आपसे कहा दे number one set of days in a week एक week में जतने भी days होते हैं seven days उनके name लिखने तो हम लिखने start करते हैं Sunday Monday Tuesday Tuesday Wednesday Thursday Friday and last Saturday फिर हम curly bracket को अपने बंड कर लेंगे इसके बाद number two पर आपसे कहरें set of one digit natural number natural number लिखने जो one digit वाले होते हैं set of event number between 12 and 21 हमें set बनाना है event numbers का जो शुरू हो हमारे कहां से 21 के बाद से चुरू हो और 21 से पहले पहले खतम हो जाएं तो 12 के बाद event number कौन सा आता है 14 16 18 and last 20 20 सिर्भ हमें 21 से पहले पहले के बताने थे तो हमने 21 एंड कर देना है इसके बाद number four है आपका sets of the first five planets हमें first five planets के नेम बताने हैं तो हम set बना लेंगे bracket लगाकर इसके बाद planet के नेम five बताने हैं पहले पहले तो पहला हो गया Mercury number two Venus number three Earth number four Mars और number five Jupiter तो हमें सब five नेम बताने थे तो ये हैं five numbers उसके बाद question number five आप से कहरें set of odd numbers between ten and twenty हमें odd numbers बताने हैं जो ten के बाद आते हों और twenty से पहले आते हों तो फिर से हम bracket बनाएंगे और लिखतेंगे eleven thirteen fifteen seventeen and last nineteen ये हमारे सारे क्या हैं? odd numbers है twenty से पहले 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 बेंड करना था तो nineteen हमारा last हो जाएगा फिर इसके बाद आपका question number six है sets of two digit number आपने two digit number बताने हैं उनका set बनाना है ठीक है आपने answer की heading डालनी है और बता देने हैं two digit वाले आपने numbers बताने कौन कौन से होते हैं तो बहुत सारे हो जाते हैं nine के बाद से ये शुरू हो जाते हैं two digit वाल number तो कहां से शुरू हो जाएगे ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fourteen, fifteen, fifteen यानि nine के बाद तो सारे two digit number होते हैं तो फिर हम सारे तो नहीं लिखेंगे hundred, ninety-nine तक सारे जो है हमारे पास two digit number होते हैं तो हम इस तरह से dots डाल करके इसके आगे two digit वाले ही चलते जाते हैं 99 last होते हैं हमारा फिर hundred आता है वो आपका three digit number कर आता है तो 99 हम last करते हैं और यह आपका answer हो जाए है इसके total questions आपके पास one से लेकर six तक हैं ठीक है यह आप देख लें total one से लेकर आपके पास six तक हैं आपने इससे अपनी school की copy में write down करना है hopefully आप लो कुई अपना topic समझा गया होगा take care till the next class, Allah Hafiz